पड़ोसी तंग कर रहा है और समझाने के बाद भी नहीं समझा, तो आज मैं आपको कानून की कुछ ऐसी बातें बताऊंगा। पड़ोसी कुछ भी करेगा लेकिन आपको तंग कभी नहीं करेगा और इस प्रोसेस में ना आपका कोई पैसा लगेगा, ना आपको घर से बाहर जाने की ज़रूरत है, लेकिन आपके पड़ोसी का ऐसा पक्का इलाज हो जाएगा, वो ज़िंदगी में कुछ भी करेगा, आपको तंग नहीं करेगा भाई। लेकिन उससे पहले ये जान लेते हैं कि पड़ोसी तंग करता कैसे कैसे है। जैसे कुछ भाइयों ने मेरे को कमेंट करके बताया है, मैं उस हिसाब से लेके चलता हूँ या फिर अपनी ओर से बता दूंगा कि पड़ोसी तंग करता करता कैसे कैसे है। जैसे आपके पड़ोसी ने भी अगर गली के अंदर पानी डाल दिया, गली के अंदर कचरा डाल दिया, आपके घर के सामने कचरा डाल दिया, या आपका पड़ोसी भी गली में बैठ के होक्का पीता है, जोर जोर से रावण की तरह हा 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 करके हंसता है, या फिर वो ऐसे ऐसे खाते हैं ना, वो खा के गली में थूकता है, आपके घर के बाहर थूकता है, आपकी दीवार के बाहर जाके थूक के आता है, या फिर आपके घर के बाहर आके सूसू करता है, या फिर कोई भी ऐसी हरकत करता है जिससे आपको दिक्कत हो। अब टीवी देख रहा है हाई वॉल्यूम करके, भाई तू अपने घर देखना, हमारे वो आवाज़ तुम्हारे घर तक आ रही है, तुम बोर हो रहे हो। या पड़ोसी आए दिन सत्संग करता रहता है, उस सत्संग से आप लोग बोर हो रहे हो। गली में बैठ के सत्संग कर रहा है, पड़ोसी ने ऐसा कुत्ता पाल रखा है, सारा दिन भौंकता रहता है। अगर ऐसी ऐसी हरकतें आपका पड़ोसी कर रहा है, या फिर एक मेरे भाई ने मेरे को बताया कि सर पड़ोसी ने पेड़ लगा रखा है, फल खुद खा रहा है और पत्ते मेरे घर में आ रहे हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि पड़ोसी फल खा रहा है और उस पेड़ के पत्ते आपके घर में आ रहे हैं, तब भी उसका पक्का इलाज हो जाएगा। आपको दिक्कत है ना, तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपके एरिया का जो एसडीएम है उसके हेल्पलाइन नंबर पे आपको कॉल कर देनी है रिजाई में बैठे बैठे कि हेलो सर, मुझे मेरे पड़ोसी से ये दिक्कत है कि ये हर रोज सत्संग करता है, मुझे मेरे पड़ोसी से ये दिक्कत है कि ये फल खुद खाता है और पत्ते मेरे घर आ जाते हैं, मुझे मेरे पड़ोसी से ये दिक्कत है कि इसका कुत्ता बहुत ज़्यादा भौंकता है, हद से ज़्यादा भौंकता है। हाँ भाई, कार्रवाई होगी, कभी भी आपको लड़ाई नहीं करनी है, आपके पड़ोसी से लड़ाई नहीं करनी है। आपको सिर्फ एसडीएम, आपके एरिया का जो भी एसडीएम है, चाहे आप भारत में कहीं भी हो, हर एरिया का एसडीएम होता है, आपको हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर देना। हेल्पलाइन नंबर पे ही कॉल करना है, जाके नहीं बताना है। हेल्पलाइन नंबर पे इसलिए कॉल करना है क्योंकि हेल्पलाइन नंबर जो होता है वो सरकारी नंबर होता है। जैसे ही आपने अपनी शिकायत दी वो रिकॉर्ड हो जाता है और उस रिकॉर्ड हुई कॉल के ऊपर उनको कार्रवाई करनी पड़ेगी पड़ेगी, क्योंकि उनको फीडबैक दिखाना पड़ता है कि हमने इसके ऊपर क्या कार्रवाई की। अब ऐसे में एसडीएम साहब अब क्या कार्रवाई करेंगे, आपको जिस भी पड़ोसी से दिक्कत है अब उसके लिए पीसीआर भेज देंगे फूलों वाली, और फिर फिर दो सौ अड़सठ की कार्रवाई और दो सौ नब्बे की कार्रवाई, ये IPC के सेक्शन होते हैं जी, उसको उठा के ले जाएंगे। और इसके अंदर जो सज़ा मिलती है वो सज़ा सिर्फ दो सौ रुपये की मिलती है। अब आप कहोगे ये तो कोई मज़े वाली बात नहीं हुई, अब दो सौ रुपये में क्या होगा, उसको तो अच्छे वाला सबक सिखाना। अरे तो रुको जरा, सब्र तो रखो। उससे फिर बेल भी ले ली जाएगी, जमानत भी ले ली जाएगी, उसको बेल दे दी जाएगी, सिक्योरिटी ले ली जाएगी कि बेटा जी जो शिकायत तुम्हारे खिलाफ आई है ना, तुम्हारे या तुम्हारे कुत्ते के खिलाफ आई है, ये जो तू गली में कचरा डाल देता है, पानी डाल देता है, हाई वॉल्यूम करके तू गाने सुनता है डबल मीनिंग वाले, अगर ऐसा काम तूने दोबारा किया तब तब दो सौ इक्यानवे लग जाएगी। यानी कि अगर एक बार हेल्पलाइन नंबर पे आपने कॉल करने के बाद भी अगर वो आपको दोबारा तंग करता है, फिर से आपको एसडीएम उसी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर देनी है, और कॉल करके जैसे आप बताओगे फिर दो सौ इक्यानवे कार्रवाई में फिर छः महीने के लिए।
छह महीने के लिए, और वो फिर तो उसको जमानत भी नहीं मिलेगी, ये जमानत भी नहीं मिलती, पहले तो चलो जमानत भी मिल जाती थी, छह महीने के लिए जेल में जाएगा वो। फिर पूरे छह महीने एक सौ अस्सी दिन आप यही सोचेगा कि काश उस दिन कचरा ना डालता, काश उस दिन होका ना पीता, वो खा खा के ऐसा ना थूकता, कभी भी आपको तंग नहीं करेगा। तो पहली चीज समझ में आई। दूसरी बात, अगर वहीं पे पड़ोसी का कुत्ता है और भाई हद से ज्यादा भौंकता है, या फिर आपको डर लगता है कि कहीं आपको ना काट ले, आपके बच्चों का ना काट ले, और आपने उसको समझा भी दिया कि भाई अपने कुत्ते को बांध के रखो, इसको थोड़ा कंट्रोल में रखो यार, हद से ज़्यादा भौंकता है, है ना, हमारे घर तक आवाज़ आती है, हमको डिस्टर्ब कर रहा है, और फिर भी अगर वो समझाने से नहीं समझा तो अब तब ऐसे में भी आप उसके ऊपर कार्रवाई कर सकते हो। तब आप पुलिस के पास भी फोन कर सकते हो और एसडीएम साहब के पास भी, हेल्पलाइन नंबर पे, मैं फिर कह रहा हूँ, पुलिस के पास कर रहे हो तब भी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना, और एसडीएम के पास कर रहे हो तब भी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना। क्यों करना? क्योंकि वो सरकारी रिकॉर्ड में वो चीज़ चढ़ जाती है और फिर उनको फीडबैक देना पड़ता है कि हमने इसके ऊपर क्या कार्रवाई की है, तो तब वो अपनी ईमानदारी से काम करेंगे। और अगर आप जाके एप्लीकेशन दे के आओगे तब तक क्या पता धमका के भेज देते हैं कि चल भाग यहाँ से, ये कोई कार्रवाई होगी, लेकिन कार्रवाई होती है, वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना कि जी पड़ोसी का कुत्ता मेरे को तंग कर रहा है, दो सौ नवासी की कार्रवाई होती है, IPC का सेक्शन होता है कि मेरा पड़ोसी का कुत्ता हद से ज़्यादा भौंकता है, मेरे को काट सकता है, और ऐसा कुछ मिला तो पड़ोसी की जेल, कुत्ते की जेल नहीं होगी, पड़ोसी की जेल होगी। कितने? छह महीने के लिए। ये देखो, तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप भी उसकी आप भी उसकी शिकायत करवा सकते हो, लेकिन हेल्पलाइन नंबर पे ऐसे कार्रवाई होगी। लेकिन अगर वहीं पे किसी मेरे भाई ने बताया कि सर हमारी है ना थोड़ी गली जो है थोड़ी भीड़ी गली है, भीड़ी समझते हो ना, थोड़ी पतली गली है, और क्या करता है हरामखोर बाइक खड़ी करके चला जाता है, गाड़ी खड़ी करके चला जाता है, हम कहाँ से निकले भाई? चलो हमारी गली थोड़ी पतली है उसको तो हम सहन कर रहे हैं, लेकिन गली के अंदर गाड़ी खड़ी कर दिया, गली के अंदर बाइक खड़ी कर दिया, तो ऐसे भी पड़ोसी होते हैं। अगर आपको भी ऐसे तंग कर रहे हैं कि गली में खड़ी गाड़ी गाड़ी को खड़ी कर दिया, भाई अपना चला गया कहीं पे भी, अब आप कहाँ से गुजरोगे? बाइक खड़ी करके चला गया, आप कहाँ से गुजरोगे? अगर ऐसा काम कर रहा है ना तब भी पक्के वाला इलाज होता है। या फिर कुछ पड़ोसी ऐसे भी होते हैं जो अपने घर के बाहर पैड़ी बना लेते हैं, पैड़ी स्टीयर चढ़ने वाली पैड़ी वो, और इतनी बना लेते हैं हद से ज्यादा, जैसे इतनी गली है, इतनी गली में यहां तक का रैंप बना लिया, यहां तक का रैंप बना लिया, अरे फिर आपकी गाड़ी कहां से जाएगी, आप कहां से जाओगे? अगर ऐसा काम कर रहा है ना तब भी उसके ऊपर कार्रवाई हो जाएगी दो सौ तिरासी के तहत में। शिकायत कैसी करनी, ये भी IPC का सेक्शन होता है। शिकायत कैसी करनी वो चीज़ मैं आपको बता ही चुका हूँ, सिर्फ आपको हेल्पलाइन नंबर पे फोन करना है। अगर आपका पड़ोसी भी गली में गाड़ी खड़ी कर देता है या रैंप बना रखा बड़े वाला रैंप, अरे भाई ठीक है तेरा घर बड़ा है, तूने तो रैंप थोड़ी बड़ा बनाएगा, और वो गली में ही थोड़ी बनाएगा, अपना अलग से जगह छोड़ ले, तो अगर आपके पड़ोसी ने भी ऐसा रैंप बना रखा है, मैं पिक्चर भी दिखा देता हूँ, अगर ऐसे बड़े बड़े रैंप बना रखे तो दो सौ तिरासी के तहत आप शिकायत दर्ज करवाएं, पुलिस कार्रवाई करेगी या फिर एसडीएम के पास भी फोन कर सकते हैं, वो भी दो सौ तिरासी के तहत ही कार्रवाई करेगा। सजा इसमें भी थोड़ी होती है, ज़्यादा नहीं होती, सिर्फ दो सौ रुपये का फाइन होता है, लेकिन फाइन तो होता है ना। लेकिन अगर उसने फिर भी अगर उस रैंप को नहीं फोड़ा या फिर भी दोबारा फिर से गाड़ी खड़ी करने लग गया, दोबारा से फिर भी बाइक उसने गली के अंदर ही खड़ी की, तब बता ही चुका हूँ, फिर दोबारा छः महीने की लगेगी, अच्छी वाली लगेगी, फिर तो जमानत भी नहीं मिलेगी। तो ऐसे सबक सिखाएं अपने पड़ोसियों को। और भी तरीके बताता हूँ, जरा जरा सब्र रखो। तो कुछ पड़ोसी ऐसे भी होते हैं भाई जो है ना बाइक को झूझा करके चलाते हैं, वं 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 उधर, अरे बच्चे खेल रहे हैं भाई गली के अंदर, क्या कर रहा है वो लड़के। बहुत सारे ऐसे होते हैं ना, वो बाल को ऐसे ऊपर कर लेंगे और लाल पीले कर लेंगे और फिर गली के अंदर से बाइक को झूझा। अब आपको दिक्कत है कि भाई ये तो या तो हमारे बच्चों के लिए खतरा है या फिर हमारे लिए खतरा है। और यार पतली सी गली है, उसके अंदर तो इतनी हाई स्पीड में बाइक, बाइक चलाएगा तो फोर लाइन पे कितनी चलाएगा, सिक्स लाइन पे कितनी चलाएगा। तो आपको अगर उससे दिक्कत है, भले ही बाइक उसकी है, भले ही चलाने वाला वो हो, भले ही स्पीड उसकी है, पर टाइम आपका है, आप उसकी भी शिकायत कर सकते हैं कि ये साला हमारी गली के अंदर से झूझा करके चला रहा है। तो आपको फिर से वही हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है, और ये भी एक IPC का सेक्शन होता है, उसके ऊपर कार्रवाई होगी 279 के अकॉर्डिंग। अब कार्रवाई में कितनी सजा होगी, तो कार्रवाई में सजा होगी वही छः महीने की। ये लो भाई आ गया ना, तो छः महीने तक तो वो बाइक चलाएगा नहीं, और जैसे छः महीने के बाद आया फिर, फिर अगर आप दोबारा शिकायत कर दोगे तो दोबारा फिर होगी ना बल्ले बल्ले, तो वो जिंदगी भर आपको तंग नहीं करेगा। और इस प्रोसेस में कह रहा हूँ ना, कोई पैसा नहीं लगेगा, सिर्फ आपको शिकायत ही तो करनी है, और किसकी, अपने पड़ोसी की। पर उससे पंगा मोल नहीं लेना है, उसके साथ लड़ाई नहीं करनी। अगर आपने लड़ाई की तो शायद वो आपके ऊपर कार्रवाई कर दे, क्योंकि फिर आपने कानून को हाथों में ले लिया। आपको कानून को हाथों में नहीं लेना है, कानून को पुलिस के हाथों में रखे देना है। आपको हाथ में सिर्फ अपना मोबाइल लेना है और मोबाइल के अंदर हेल्पलाइन नंबर। तो ये चीज़ समझ में आई। अगर वहीं पे आपका पड़ोसी गाली गलौच भी करता है, मैं भी और तरीके बताता हूँ कि पड़ोसी आपको तंग कैसे कैसे कर सकता है और उसके खिलाफ में कैसे कैसे कार्रवाई होगी, वही चीज़ तो बता रहा हूँ। अगर आपका पड़ोसी गाली गलौच करता है, ऐसे मैं बता देता हूँ, अपने भारत के अंदर एक ऐसी गाली है जो सरकारी हो चुकी है, मैं बोल के तो नहीं बताऊंगा लेकिन आप समझ जाएंगे। ऐसे बोलते हैं ना, कोई अपनी बहन को बोल रहा है, कोई अपनी पत्नी को बोल रहा है, कोई अपनी माँ को बोल रहा है, ऐसे सभी बोलते हैं। कोई बहन बहन को बोल रही है, बहन अपने पापा को बोल रही है, ऐसे बोल रही है, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उन्होंने बातों बातों में कितना बड़ा अपराध कर दिया, बहुत बड़ा अपराध हो जाता है। अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने घर में दारू पी के आ जाते हैं और आते हैं अपने बच्चों को, अपनी पत्नी को पीटने लग जाते हैं, गाली भी देते रहते हैं। वो भले ही सारे कांड अपने घर में कर रहा हो, लेकिन दिक्कत तो आपको है ना। वीडियो का टाइटल भी यही है कि पड़ोसी अगर तंग करे तो आप तो तंग हो रहे हो ना भाई। उसने अपने घर में अपना टीवी लगवा लिया, अपना बूफर सिस्टम लगवा लिया, अपने अच्छी आवाज़ करके गाने सुन रहा है, लेकिन तंग तो आप हो रहे हो ना। तो आप क्या कर सकते हो, मैं वही चीज़ बता रहा हूँ। वो अपने घर में कुछ भी करे, अगर उसकी वजह से आप तंग हो रहे हो तो आप कार्रवाई कर सकते हैं, ये आपका राइट है।
आप भारत के नागरिक हो नागरिक हो तो भारत ने आपको सारी सुविधाएं दे रखी है कि आप फ्री में सुविधाओं को बरतो यार, पड़ोसी तंग कर रहा तो कार्रवाई करो। तो अगर आपका पड़ोसी भी गाली गलौज करता है तब भी आप वैसे ही प्रोसेस या तो पुलिस को बता सकते हैं या फिर आप एसडीएम साहब को बता सकते हैं हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके। अब ऐसे में उसके ऊपर जो कार्रवाई होगी वो दो सौ चौरानवे की कार्रवाई होगी। दो सौ चौरानवे के अंदर उसको तीन महीने की सजा होगी। ये पहली बार का सिलसिला है जी। अगर पहली बार ऐसा हुआ और फिर भी अगर उसने दोबारा फिर से वही अपराध किया तब और सजा मिल जाती है, ठीक है। अगर मतलब जेल से छूटने के बाद आएगा तब तब और अच्छी वाली कार्रवाई होगी। तो इतने दिन के लिए तो शांति रखो, और फिर तो दूसरे पड़ोसी भी आपसे डरने लग जाएंगे, वो भाई उससे पंगा नहीं, वो तो हेल्पलाइन नंबर है उसके पास में और अच्छे वाला इलाज करवा देगा, ऐसा इलाज करवा देगा कभी सोचा नहीं होगा। तो अगर वो गाली गलौज दे रहा है या फिर दारू पी के एक्टिंग बाजी करता है तब भी ऐसी तो 510 की कार्रवाई होती है। IPC का सेक्शन होता है, ये कानून है। अगर कोई आपका पड़ोसी दारू पी के एक्टिंग बाजी कर रहा है, अड़ा मार दूंगा, मर जाऊंगा, गाड़ी हटा लो, नो कर दूंगा, नो कर, 510 की कार्रवाई हो जाएगी, कुछ नहीं करेगा, जेल में सड़ेगा, ठीक है, अच्छी वाली कार्रवाई हो जाएगी। इसके अंदर 510 में खैर सजा तो एक दिन की होती है भाई, एक दिन के लिए उसको जेल काटनी पड़ जाएगी, यानी कि जब तक उतरती नहीं तब तक जेल में है। लेकिन अगर उसने दोबारा फिर से वही गलती की, यानी कि दारू पी के फिर से बड़बड़ाया, मैंने बताया ना कि दोबारा करेगा तो फिर छः महीने की सजा हो जाएगी। तो ये प्रोसेस होता है। अगर पड़ोसी ने पेड़ लगा रखा, पत्ते आपके घर पे आ रहे हैं, तब भी आप कार्रवाई कर सकते हैं। अगर पड़ोसी का कुत्ता ज़्यादा भौंक रहा है तब भी कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन एक मेरे भाई ने मेरे को कमेंट करके बताया कि सर हम हमारे घर में रहते हैं और जो घर के अंदर जो बाथरूम यूज कर लेते हैं हम, जैसे हमारे घर का बाथरूम यूज करते हैं या फिर किचन यूज करते हैं, वो जो गंदा पानी है ना, वो गंदा पानी तो गंदी नाली में ही जाएगा, जो घर के बाहर जो नाली बनी हुई है। लेकिन मेरे जो अगला पड़ोसी, मेरे घर से जो अगला पड़ोसी है जिसकी तरफ पानी का बहाव है, वो क्या करता है हरामखोर, मेरा पानी आगे जाने नहीं देता, यानी कि मेरे घर का जो गंदा पानी है उसको आगे नहीं जाने देता। अब मैं क्या करूं? तो उस भाई के लिए मैं स्पेशल आंसर बता देता हूं। भाई अगर आपका पड़ोसी भी ऐसा करता है, आपका कोई भी पड़ोसी हो, अगर वह ऐसा करता है कि आपके घर का जो गंदा पानी है उसको रोकता है, आगे जाने नहीं देता, या फिर सीवर को रोक देता है, तो भाई पाँच साल तक की सजा करवा सकते हो ऐसे में उसको। करना क्या है, करना प्रोसेस वही है, या तो एसडीएम को कॉल करके बताना है या फिर पुलिस को हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है। और ऐसे में जब उसके ऊपर कार्रवाई होती है वो होती है चार सौ बत्तीस की। ये देखो कुछ लोग ये कहते हैं कि ये सिर्फ किताबों में लिखा हुआ है, रियलिटी में नहीं है। रियलिटी में आप करके देखो पसीने आ जाएंगे सामने वाले को, जब उसकी जमानत देने वाला कोई नहीं आएगा तब उसको पता लगेगा मेरा अपना कौन और बेगाना कौन। उसकी जमानत देने के लिए भी कोई नहीं जाएगा। ये किताबों में नहीं लिख रखी है चीज़, ये रियलिटी में है। आप एक बार अप्लाई करके देखिए, कोई आपका पैसा नहीं लग रहा, कोई टाइम नहीं लग रहा, सिर्फ आपको शिकायत ही तो करनी है, ठीक है। तब ऐसे में पाँच साल तक की सजा हो सकती है भाई।
कैसे में? अगर आपके घर का गंदा पानी और आपका पड़ोसी उस रास्ते को रोक देता है जहां से गंदा पानी जा रहा है, ये देख लो छोटी सी बात है लेकिन सजा, वो पूरी जिंदगी गंदा पानी नहीं देख पाएगा पाँच साल तक के लिए, तो क्यों जेल में होता ही नहीं है, है ना, जेल में तो सीवर सिस्टम होता है। तो ऐसे काम कर सकते हो, किताबों में लिखी हुई चीज़ नहीं, ये चीज़ें रियलिटी में आप करके देखिए। अगर आपका पड़ोसी कुछ भी ऐसा कर रहा हो और आपको दिक्कत है कि भाई तू ऐसा क्यों कर रहा है, तो उसको ना तो समझाओ ना उसके साथ लड़ाई करो, कानून अपने हाथों में मत लो, सिर्फ अपने हाथ में अपना स्मार्टफोन लो और हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर दो। हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करोगे तब भी कोई पैसा नहीं लगेगा, वो भी फ्री होता है। और एक घंटे के अंदर, दो घंटे के अंदर, मतलब जल्दी से जल्दी पीसीआर आएगी और आती कार्रवाई कर देगी। ये सारी चीज़ बता चुका हूँ, ऐसे ही होगी। और अगर कोई पुलिस वाला ना करे तो आप उनको बता भी सकते हो कि साहब ये दो सौ नवासी का मामला है, ये दो सौ तिरासी का मामला है, ठीक है। और किसने बताया तो मेरा वीडियो शेयर कर देना, किसी ने चार सौ बत्तीस का मामला उसने बताया है। तो टेंशन मत लो, सिर्फ टेंशन अपने पड़ोसियों को दो, वो पड़ोसी आपको कभी तंग नहीं करेगा। और कोई भी इससे रिलेटेड कोई और जानकारी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर दें, या आपका पड़ोसी आपको किसी और तरीके से तंग कर रहा है तो आप वो भी आप मेरे को कमेंट करके बता दें, मैं उसका भी इलाज बता दूंगा कि उसके लिए कानून के अंदर क्या-क्या बातें लिखी हुई है। और इसीलिए अगर आपका पड़ोसी आपसे आए दिन लड़ाई कर लेता है, बेमतलब लड़ाई कर लेता है, तब भी आप ऐसी कार्रवाई करवा सकते हैं। तभी दो, तभी भी वो न्यूसेंस के मामले होंगे अगर वो लड़ाई करता है। लेकिन लड़ाई के अंदर अगर आपको गाली गलौज देता है तब उसके लिए अलग सेक्शन हो जाएगा, लड़ाई के अंदर अगर आपको धमकी देता है तब उसके लिए अलग सेक्शन हो जाएगा। अगर आपके पड़ोसी आपकी चुगली करते हैं ना, आपकी बुराई करते हैं, पीठ पीछे चुगलियां करते हैं आपकी कि ये तो साला ऐसा है, ये वैसा है, ये तो ऐसा करता है, तब तो भाई और भी भयंकर काम हो जाएगा, इतना भयंकर काम हो जाएगा, आपके पड़ोसी को मकान बेचना पड़ जाएगा, ठीक है। तो वो कैसे होगा, तब आप उसके ऊपर मानहानि का केस लगा सकते हैं, यानी कि चार सौ निन्यानवे का और पाँच सौ का। अगर आपकी पड़ोसन भी आपकी चुगली कर रही है, आपके बारे में बुरा भला बोल रही है, अरे इसकी तो फलाने के साथ है, इसकी तो उसके साथ है, ये तो होटलों में जाती है, ये ऐसा करता है, ये वैसा है, ये चोर है, ये लुच्चा है, कुछ भी कुछ भी झूठ बोलती है, आपकी चुगली करती है, तो आप उसके ऊपर लगाइए ना दस लाख रुपए का, आप उसके ऊपर लगाइए बीस लाख रुपए का, आप उसके ऊपर लगाइए पचास लाख रुपए का मानहानि का केस। अगर कोई भी इंसान, कोई भी आपका पड़ोसी आपके बारे में गलत बोलता है, झूठ बोलता है, आपकी चुगलियां करती है, आपका बे अपमान करता है, तो आप उसके ऊपर पांच लाख रुपए का, आप उसके ऊपर पचास लाख रुपए का मानहानि का केस कर दीजिए, मकान बेचना पड़ जाएगा आपके पैसे देने के लिए। तो ऐसे ऐसे कानून है। तभी कह रहा हूं अगर कोई और कुछ भी आपके साथ में हो रहा हो तो आप मेरे को कमेंट कर दें, वो चीज़ मैं आपको बता दूंगा कि इसका कैसे इलाज होता है। तो ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो एक शेयर जरूर कर दें, और अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक जरूर कर दें। कोई भी आपका सवाल हो बेझिझक कमेंट कर दें, रिप्लाई हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। Thank you, thank you everyone.